नमस्कार, आप देख रहे हैं Prime News24. मैं हूं आपके साथ काविंदर सिंह। खबर हम आपको अमरोहा से बता रहे हैं। उत्तर प्रदेश के जनपद अमरोहा में खनन माफियाओं के हौसले बुलंद होते दिखाई दे रहे हैं। शाम ढलते ही धरती का सीना चीरने लग जाते हैं खनन माफिया और फिर रातों रात गरजती है जेसीबी। आपको बता दें कि जनपद अमरोहा में खनन माफियाओं के हौसले कुछ इस तरह से बुलंद होते जा रहे हैं कि मानो उन्हें ना तो किसी प्रकार की कोई चिंता है और ना ही शासन प्रशासन का कोई डर। जनपद अमरोहा में खनन माफियाओं का ऐसा ही एक दृश्य हम आपको दिखाने जा रहे हैं, जहां पर खनन माफिया शाम होते ही धरती का सीना चीरने लग जाते हैं और फिर रातों रात इस तरह से खनन करते हैं कि मानो धरती का सीना फाड़ दिया हो। जी हां, हम बात कर रहे हैं जनपद अमरोहा के गजरौला थाना क्षेत्र की औद्योगिक नगरी की, जहां पर खनन माफिया पवन चौहान का खनन का कारोबार दिन रात धड़ल्ले से चल रहा है, जिसे देखकर ऐसा लगता है कि उसे ना तो किसी प्रकार की कोई चिंता है और ना ही शासन प्रशासन का डर है। खनन माफिया पवन चौहान रातों रात जेसीबी मशीन व ट्रकों की मदद से खनन का कारोबार चलाते हैं। इस दौरान जब Prime News24 की टीम ने खनन माफियाओं के ठिकाने पर मौके पर पहुंचकर कवरेज की तो खनन माफिया अपनी मशीनों व ट्रकों को छोड़कर मौके से भागते नजर आए। लेकिन यहाँ सबसे अलग और चौंकाने वाली बात यह है कि जहाँ पर खनन का कारोबार चल रहा है वहाँ से पुलिस की चौकी की दूरी 200 से 250 मीटर है। इस बारे में जब टीम द्वारा खनन इंस्पेक्टर अशोक कुमार को सूचना दी गई तो वह मौके पर नहीं पहुंचे और गौर करने वाली बात तो यह है कि जिस तरह से खनन इंस्पेक्टर को सूचना मिलने पर भी वह मौके पर नहीं पहुंचे और क्षेत्र की जिस चौकी से होकर खनन के ट्रक गुजरते हैं, क्या इसके बारे में पुलिस को वास्तव में कोई जानकारी नहीं है या फिर जानबूझकर अनजान बने बैठे हैं, यह एक बड़ा सवाल है। Prime News24 के लिए अमरोहा से काविंदर सिंह की ये खास रिपोर्ट।